राम राम जी सभी भाई बहनों को, मैं हूं बाबा रामदास और आप देख रहे हैं बाबा की खरी खोटी। तो सर आ, मेरे साथ हैं भाई अनिल सिंह जी। अनिल भाई राम राम।
जय सिया राम बाबा जी, सभी दर्शकों को भी जय सिया राम।
सर, मंडी मंडी संसदीय सीट से सांसद हुई हैं फिल्म अभिनेत्री परम पूजनीय प्रातः स्मरणीय सुश्री कंगना रनौत जी, उन्होंने एक बयान दिया है कि राहुल जी का डोप टेस्ट होना चाहिए, क्योंकि राहुल जी जो हैं वो भांग बूटी और इत्यादि विभिन्न किस्म के सूखे नशे करके जो है संसद में आते हैं और फिर stand up comedy करते हैं। उन्होंने ऐसा बोला है कि आप नित्य प्रति जो है कॉमेडी शो करते हैं संसद में और संविधान का और इस पता नहीं किस किस का मजाक उड़ाते हैं। आपने संविधान को और संसदीय पूरी व्यवस्था को और पूरी लोकतंत्र व्यवस्था को और चुनावी व्यवस्था का मजाक बना दिया। मतलब उन्होंने तो बहुत आरोप लगाए हैं। पर सर ये डोप टेस्ट और सर ये जो राहुल गांधी सूखा नशा करते हैं सस्ता वाला, इस पे मैं सहमत नहीं हूं सर। मैं ये गलत बात है ऐसा कह के जो है कंगना जी ने राहुल जी का अपमान किया है। सस्ता और सूखे नशे से मैं सहमत नहीं हूं। हाँ, डोप टेस्ट होना चाहिए। डोप टेस्ट तो मैं आपको बताऊं, मैं एक बात गारंटी से कहता हूं कि अगर पंजाब विधानसभा का पूरी का डोप टेस्ट करा लिया जाए तो नब्बे परसेंट से ज्यादा विधायक जी लोग जो है माननीय वो सब डोप टेस्ट में फंस जाएंगे। और उसमें तो सूखा, गीला, सस्ता, महंगा सब नशा आ जाएगा उन लोगों के डोप टेस्ट में। पर राहुल जी पे ये सर सस्ता नशा वाला आरोप गलत, इतना सस्ता आरोप नहीं लगाना चाहिए। आरोप तो महंगा कम से कम।
जी मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं सहमत हूँ आपकी बात से, लेकिन ये बताइए कि ये सारी जो बातचीत आपने सुनाई है उन्होंने संसद में की?
नहीं, संसद में नहीं किया, संसद से बाहर कहीं बयान दिया है। पर सर सांसद का बयान है, सांसद का बयान तो महत्वपूर्ण होता है ना, चाहे संसद से बाहर ही दिया जाए।
फिर तो ठीक।
भाई संसद, सुनिए, अगर संसद बोल रहा है इसका मतलब मंडी लोकसभा के बीस लाख मतदाता बोल रहे हैं, पच्चीस पचास पच्चीस लाख संख्या का वो जो है वो करती हैं प्रतिनिधित्व। जी
देखिए, राहुल जी के बारे में हमारे जो वास्तविक विचार हैं, अब मजाक और अभिधा लक्षणा व्यंजना इनको किनारे रखते हुए वास्तव में जो उनका केस जो मेरे समझ में आता है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ।
जी।
होता क्या है कि कई बार किसी बच्चे के, अरे यार थोड़ा धीरे बात करो ना तुम लोग।
कोई नहीं सर, हम लोग
कई बार कई बार होता क्या है कि किसी वायरिंग डिफेक्ट की वजह से ब्रेन में जो है कोई नस ऐसी दबी रह जाती है जिसकी वजह से मानसिक विकास जो है अवरुद्ध हो जाता है बच्चों का।
जी। जी।
मेरे अपने घर में एक बच्चा है जिसको कि इंजरी की वजह से ऐसा हो गया, लेकिन जिस समय ये इंजरी हुई थी उसको, तो उस समय जो है ये इंटरनेट वगैरह नहीं था, तो ब्रेन के ऊपर जितना लिटरेचर उस समय हमको मिला उस समय हमने पढ़ डाला, जो भी मिला पढ़ डाला, उससे हमको ये सारी बातें पता लगी। तो ब्रेन के जो है अलग अलग हिस्सों का अलग अलग फंक्शन होता है। एक पार्ट है ब्रेन का जो रीजनिंग या कॉग्निटिव थिंकिंग को जो है के लिए जिम्मेदार होता है, और किसी का वो पार्ट केवल डैमेज हो, बाकी फंक्शन उसके ठीक हो, तो आम आदमी जो है समझ नहीं पाता है कि क्या मामला है।
जी।
और अक्सर जब मानसिक विकास से संबंधित समस्या होती है तो पेरेंट्स को पता लगता है स्कूल से।
हम्म। हम्म।
स्कूल में जब टीचर शिकायत करने लगता है कि भाई आपका बच्चा जो है वो और बच्चों के साथ में नहीं चल पा रहा है, नहीं कोप अप कर पा रहा है, तो फिर माँ बाप जो है फिर छानबीन शुरू करते हैं, फिर आगे की दौड़ शुरू होती है। मैं गुजरा हूँ इन सारे प्रोसेस, आगे की दौड़ शुरू होती है। वो जाते हैं पहले तो साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, साइकोलॉजिस्ट जो है वो I Q test वगैरह लेने के बाद बताता है कि भाई आपका बच्चा जो है वो यहाँ तक केवल एजुकेबल है, इसके आगे नहीं सीख पाएगा, मेहनत करना बेकार है, ये ये सब होता है। तो राहुल जी के साथ क्या हुआ कि सुरक्षा कारणों से वो कभी स्कूल तो गए नहीं, घर में आते थे उनको पढ़ाने के लिए ट्यूटर। अब इतने बड़े आदमी का बेटा और उसको पढ़ाने के अपने प्रिविलेजेस हैं, कौन कहे पेरेंट्स से कि ये बेवकूफ है, ये नहीं कर पा रहा है। तो जो टीचर से जो रिपोर्ट मिलती मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली उनके पेरेंट्स को, और उनका चलता रहा सारा काम। अब उनका केस ये है एक्चुअली कि उनकी आयु तो हो गई अब उन्नीस सौ सत्तर का उनका डेट ऑफ बर्थ है, तो हो गए अब वो तिरपन साल के हो गए, चौवन के हो जाएंगे इस साल नवंबर में। तो फिजिकली तो हो गए फिफ्टी प्लस, मगर मेंटल एज जो है उनकी कहीं इस तरह के केसेस का थोड़ा अनुभव है मुझे, तो मैं ये कह सकता हूं कि उनकी मेंटल एज जो है कहीं वो चौदह और सोलह के बीच में जो है रुक गई, वो उसके आगे नहीं बढ़े। उनकी मैं दावे के साथ कह सकता हूं, हालांकि उनके पास दिखाने के लिए एक एम फिल की डिग्री है, लेकिन वो हाई स्कूल का इम्तिहान मैथमेटिक्स में मैथमेटिक्स का पर्चा जो है वो क्लियर नहीं कर सकते, क्योंकि उनके व्यवहार को देख करके ऐसा लगता है कि उनका जो I Q है वो कहीं अस्सी के आसपास है बस। और अस्सी का जो I Q है, अस्सी I Q वाले लड़के को मल्टीप्लिकेशन तक तो वो कर सकता है, लेकिन डिवीजन करने में दिक्कत होगी उसको। डिवीजन में ये जो बार बार आगे पीछे करना पड़ता है, इसका पहाड़ा यहां तक पढ़ो फिर उसके आगे तक पढ़ो, अगर देखो कि जो नंबर है जो जिसको डिवाइड करना है वो नंबर अगर दोनों के बीच में आता है तो फिर पीछे लौटो। तो ये जो आगे पीछे का जो हिसाब किताब है ये अस्सी I Q वाले के बस का नहीं है। तो राहुल जी का जो कंडक्ट है और जो मैं कह रहा हूं, इसको एक प्रयागराज के डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर त्रिभुवन सिंह, कभी आप उनको भी बुलाइए, बहुत विद्वान आदमी है। उन्होंने एक किताब लिखी है जिसका नाम है शूद्र कौन थे। तो किसी जमाने पर जमाने
हाँ, ऑर्थोपेडिशियन है, ऑर्थो ऑर्थोपेडिशियन है, मैं जानता हूँ।
हाँ ऑर्थोपेडिशियन, जी जी जी। तो एक फेसबुक पर उन्होंने पोस्ट लिखी थी जिसमें उन्होंने यही जिक्र किया जो मैं कह रहा हूं। और मुझे इसका संदेह तो होता था क्योंकि मैं देखता था कि उनके जो सिम्टम हैं वो बहुत कुछ जो है वो हमारे बच्चे से मिलते जुलते हैं।
सर मैं बताऊं, उस पे पैरेलल रिसर्च हुई है कि राहुल जी के साथ क्या समस्या है।
जी
इस पे मैंने भी बहुत, मेरा भी बहुत शोध कार्य है सर। मैंने भी फेसबुक पे बड़ी लंबी लंबी पोस्टें लिखी हैं। आप शायद मुझसे फेसबुक से तो बाद में जुड़े। सर मैं हमेशा इस बात का विरोधी रहा हूं कि एकदम बचपन में बच्चों को, खास तौर पे लड़कों को, और बहुत मतलब चिकने चुपड़े साफ सुथरे एकदम गोरी चमड़ी वाले स्मूथ स्किन वाले बच्चों को तो स्पेशली लड़कों को कभी भी हॉस्टल नहीं भेजना चाहिए। क्योंकि सर मैंने तो बच्चों के साथ बचपन से कार्य किया है और मैं बड़ा समझता हूं। सर बच्चों के साथ बहुत ज्यादा अब्यूज होता है हॉस्टलों में, और ये साले बड़के लौंडे सब इतने बड़े लौंडेबाज होते हैं और क्या क्या करते हैं छोटे बच्चों के साथ।
इस पे मैं बड़ा खोल के भी एक दिन चर्चा करना चाहूंगा। इसलिए कभी भी छोटे बच्चे को आठवीं, दसवीं, बारहवीं के बाद बच्चे को हॉस्टल भेजिए या कम से कम दसवीं क्लास में। और तगड़ा लौंडा है अगर मतलब मतलब तब तो ठीक है, कमसिन बच्चे को तो कतई मत भेजिए। तो सर ये दो हमारे देश के दो राजनेता, उन्होंने अपने बच्चों को कम उम्र में जो है हॉस्टल भेज दिया। उसका सर नतीजा ये हुआ कि एक की तो नाक टेढ़ी हो गई ऐसे। उन सर एक तो <laughs> आप लोग मेरी बातों को आजकल हंसी में उड़ा दिया जाता है, जबकि मैं बहुत सीरियस बात करता हूँ सर। यहाँ पे बच्चों की जिंदगी का सवाल है सर। तो सर वो उसमें सर उसमें भी पता लगाया कि आखिर नाक टेढ़ी कैसे हो गई, कि वो कोने में जो है सर नाक जो है बार बार उसकी नाक जो है दीवार से टकराया करती थी उस बच्चे की, उस वजह से वो नाक टेढ़ी ऐसे हो गई। और एक और बच्चा था, उसका सिर टकराता था एकदम कोने में दीवार में ले जाके जो है सब लड़के जो है उससे जो है यौगिक क्रियाएं कराया करते थे, तो उसका सिर जो है दीवार में टकराता था बार बार ऐसे। तो सर उससे ब्रेन डैमेज हुआ है राहुल जी का।
सर ब्रेन डैमेज जो है बाई बर्थ भी होता है कई बार।
और नहीं नहीं अच्छा, अब by birth, yes, by birth में भी सर उनको जब वो गर्भ में थे तब उनको बहुत ट्रॉमा झेलना पड़ा, क्योंकि तब भी जो है वो बहुत वो क्या नाम अ, गर्भ में तो बच्चा एकदम अभी सर, तो गर्भ में सर उनका सिर जो है वो टकराता रहा होगा ना पीछे, तो सर बचपन से जो है उनका सिर जो है वॉल्स से टकराता रहा, कभी यूट्रस की वॉल से टकराया, कभी हॉस्टल की वॉल से टकराया।
और ये ये जो
तो सर ये रिपीटेड जो है उनके दिमाग में जो है चोटें पहुंची हैं, इस वजह से जो है वो ऐसा हो
देखिए, चोट कैसे लगी कैसे लगी इस पर अभी मैं चर्चा नहीं कर पाऊंगा, मगर फैक्ट ये है कि ये ये जो उनके जो सिम्टम है वो राइट टेम्पोरल रीजन में यहाँ कहीं जो है कुछ होता है जिसकी वजह से आदमी की जो है लॉजिकल ढंग से सोचने की क्षमता जो है प्रभावित होती है।
जी।
और इसके दो तीन सिम्टम हैं, जिसमें से एक है अटेंशन डेफिसिट सिंड्रोम, मतलब किसी एक पॉइंट पर बहुत ज्यादा समय तक जो है फोकस करके नहीं रह पाता है आदमी। तो और ये तो अत्यंत आवश्यक है, पढ़ाई लिखाई करने के लिए जो है आपको लंबे समय तक जो है फोकस रहना पड़ता है किताबों के ऊपर, या जो कोई टीचर बोल रहा है उसकी बातें सुननी पड़ती है बहुत ध्यान दे करके। एक तो ये अटेंशन डेफिसिट सिंड्रोम होता है, और दूसरे एक टेंडेंसी जो है ऐसे बच्चों में आ जाती है, आपको न्यूरोलॉजिस्ट नहीं बल्कि साइकियाट्रिस्ट बताएगा, अटेंशन सीकिंग की जो है टेंडेंसी होती है। हर समय कुछ ऐसा करे जिससे हमारी ओर जो है लोगों का ध्यान जाए।
और चूंकि ऐसे घर में पैदा हुए जहां पर जो है इनका ध्यान रखना बड़े बड़े लोगों का जो है सौभाग्य था भाई, तो ये सब मिला जुला करके इनका जो इनकी जो स्थिति है वो ये है, ये हैं बालक। और इसका प्रमाण आप ये देखिए कि कुछ भी कह दे ये, या इनको कुछ भी कह दिया जाए, आप देखेंगे कि इनके चेहरे पे शिकन तक नहीं आती। हमारे और आपकी आपकी शक्लों पर जो है वो तनाव की कुछ रेखाएं वो हमेशा ही दिखाई पड़ती हैं, जबकि राहुल जी जैसे लोगों का जो चेहरा है वो बिल्कुल ही सपाट रहता है, एकदम से प्लेन, कोई उसमें एक्सप्रेशन नहीं आता ऐसा जिससे लगे कि इनको तकलीफ हुई है किसी बात की। तो अब इन्हीं सब उनके इन्हीं सब गुणों से प्रभावित होकर के मैं उनको बहुत लंबे समय तक संत कहता रहा हूं, और उनका व्यवहार जो है वो एक अर्थों में देखा जाए तो है भी संतों जैसा, लेकिन आजकल जो है उन वो जिस स्तर पर जा करके अपने जो संतत्व के गुणों का प्रदर्शन कर रहे हैं, जो उनका जो स्तर अचानक बढ़ गया है, निन्यानवे सीटें जीतने के बाद आप देख सकते हैं कि उनका जो है कॉन्फिडेंस लेवल काफी बढ़ गया है, उनकी आवाज में भी एक अलग किस्म की एक खनक आ गई है। आप नोटिस लेने पर मजबूर हो जाते हैं उनकी बात का। पहले आप उसको हंस के उड़ा दिया करते थे, लेकिन अब भी अगर आपको लगता है कि ये इनका केवल पर्सनल प्रॉब्लम है, इनके साथ सहानुभूति रखनी चाहिए। जी,
सर एक चीज और मैंने उनके व्यवहार में परिवर्तन देखा है सर। इधर उन्होंने एक ऐसी टी शर्ट पहनते हैं जिसमें एक तो टी शर्ट की वैसे ही बाजू छोटी होती है, उसमें भी उस बाजू को थोड़ा सा ऊपर चढ़ा लेते हैं जिससे उनके बाइसेप्स वगैरह, बाइसेप्स और ट्राइसेप्स थोड़े प्रोमिनेंटली दिखाई दें। और शायद मुझे लगता है कि उनके जो पी आर टीम है, उनकी जो इमेज बिल्डिंग वाली जो टीम है, उसने उनको ये सलाह दी होगी कि you should look थोड़ा सा रफ एंड टफ, रोबस्ट, थोड़ा सा
एग्रेसिव।
थोड़ा एग्रेसिव, थोड़ा सा मस्कुलर, थोड़ा सा मतलब आपको जो है थोड़ा सा पौरुष, पुरुषत्व, पराक्रमी ऐसी इमेज बनाना चाहिए। क्योंकि पहले इनकी इमेज जो है वो हॉस्टल के प्रताड़ित युवा की बन गई थी, जिसको बचपन में हॉस्टल में लौंडेबाज किस्म के बदमाश है, मतलब लौंडों ने बचपन में दून स्कूल में जो है वो आप समझ सकते हैं प्रताड़ित किया हो। तो उस अच्छा आपको ध्यान होगा सर कि जब ये एक बार अपनी सीट से उठ के जबरदस्ती गले पड़ गए थे मोदी जी के गले मिलने चले गए थे ना, याद है आपको? और उसके बाद आके आंख मारे थे, ऐसे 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 आंख चला रहे थे।
जी जी।
तो सर वो जब फोटो आई थी तो एक तो मोदी जी हतप्रभ रह गए, ई का ई का ई का उनके मुंह से ऐसा निकल गया। और सर वो उस फोटो में आपने, उस फोटो में अगर आपको ध्यान हो, वो फोटो आप ध्यान से देखिएगा, मैं दर्शकों से भी देखूंगा कि उसमें राहुल जी का पिछवाड़ा कुर्ते पजामे में बड़ा प्रोमिनेंट दिख रहा था। आपको ध्यान है वो? मैंने तो बाकायदा उस फोटो पे एकदम, आप मतलब देखिए हम लोग बड़े सूक्ष्म दर्शी हैं, बड़े सूक्ष्म <laughs> करते हैं। तो सर वो उस इमेज को तोड़ने का प्रयास, उसके लिए मैंने सुना है पांच हजार करोड़ रुपया किसी पता नहीं किसी जापानी कंपनी को या किसको दिए गए हैं कांग्रेस द्वारा कि राहुल जी की इमेज नई बिल्ड की जाए और उनकी जो स्त्रैण, मतलब है ना, एक बेचारा प्रताड़ित टूअर बालक, गांव के लड़का जेकर बाप मर गल बचपन में, ऐसा ना वाला गया एक तो लड़का टूअर है बेचारा, उसको हम लोग हमारे हमारे देहात में टूअर कहल जाला। तो वो टूअर लड़का वाली इमेज जो ना उसको ब्रेक करके जो है उनकी बड़ी मतलब एक manly image, macho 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 sir, macho Hindi में माचो हम लोग वो एम सी वाला माचो उसको मत मान लीजिए वो, क्योंकि मेरे दर्शक तो बहुत वो हाई क्लास है ना, वो माचो मतलब मान लेंगे देखो बाबा जो है वो राहुल को माचो बोल रहे हैं, माचो भैचो ऐसा टाइप नहीं, वो नहीं, माचो मीन्स इंग्लिश में माचो जिसे कहते हैं, क्या कहेंगे माचो को हिंदी में क्या कहेंगे सर?
ठीक है, ठीक है।
खैर माचो इमेज जो है वो बिल्ड की जाए। तो सर उस इमेज के तहत आजकल वो भाषण में भी सर उनके एग्रेशन दिखाई देता।
देखिए, राहुल जी का मतलब प्रोग्रेशन जो है हम देख सकते हैं, लंबे समय से उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं आप, तो धीरे धीरे उनकी बातों में एग्रेशन तो बढ़ता ही गया है, कोई ये आज का फिनोमेना नहीं है। अब आज जो थोड़ा सा एग्रेशन का एक ओवरडोज दिखाई पड़ रहा है, उसका परिणाम ये है कि जो इसके पहले उन्होंने एग्रेशन दिखाया जस्ट पहले, मतलब चौकीदार चोर है का जो उन्होंने शुरू किया था नारा लगाना, वो भी एक एग्रेशन का ही एक एक्सप्रेशन था।
हाँ, उसी उसी स्ट्रेटजी का भाग था वो, हिस्सा था।
मतलब हाँ, वो भी एग्रेसिव इमेज बनाने का ही एक अंग था। लेकिन अब जो हुआ ये है कि अचानक बिल्ली के भाग से अंधे के हाथ बटेर लग जाना, इस तरह के कई मुहावरे हैं। अब उनकी जो है सीटें इतनी ज्यादा आ गई, अब उनको दिखने लगा है कि अब लीडर ऑफ ऑपोजिशन तो बन ही गए, अब अगला स्टेप जो है बस प्रधानमंत्री है। तो चूंकि उनकी ये एग्रेसिव स्ट्रेटजी का थोड़ा उनको फायदा मिला है इस बार, इसलिए ये बात और उनके दिमाग में घर कर गई है कि इसी रास्ते पर चल करके जो है आगे उनको सफलता मिल सकती है। उनके एंगल से आप सोच करके देखिए तो कोई कारण नहीं है उनके लिए बैक ट्रैक करने का। भाई जातीय जनगणना और ये सब उल्टी सीधी बातें करके ही वो यहाँ तक पहुंचे हैं, तो अब उसको कैसे छोड़ देंगे। लेकिन मैं तो सरकार के एंगल से ये कह रहा था सर कि चलिए ठीक है, जब वो बजट पे बात करते हैं तब आप इस चीज के प्रति निश्चिंत हो सकते हैं कि वो हर उस विषय की चर्चा करेंगे जिसका बजट से कोई संबंध न हो, ये तो उनका स्टाइल है। लेकिन जो जिस स्तर का उन्होंने दिखाया है, इसको मैं कहूंगा पागलपन, पागलपन की सीमा के परे निकल गया है उनका जो हिस्टीरिया है। और अब खाली संसद में उनकी बातों का जो है तार्किक उत्तर दे देने से जो है कोई बात बनने वाली है नहीं। अब सरकार को जो है उनके प्रति किस व्यवहार की अपनी स्ट्रेटजी भी बदलनी चाहिए। इतने सारे केसेस हैं उनके खिलाफ, सरकार अगर चाहती, सरकार को मतलब एक्टिवली बस टेकअप करना था तो नेशनल हेराल्ड केस में जो है वो बहुत पहले नप गए होते। सरकार अगर चाहती तो चीन के साथ जो उनका समझौता हुआ है, उस समझौते का जो मसौदा है वो बड़े आराम से पब्लिक डोमेन में लाया जा सकता था। सरकार को बस उसको परसू करना था। लेकिन वहां पर तो सरकार जो है वो गांधीगिरी दिखाती रही और अब उसका नतीजा ये है कि राहुल जी जो है भोजपुरी में जिसको कहते हैं कि कपार पर चढ़ के जो है मूत रहे हैं अब आज की तारीख में। अब आज जो है खाली जवाब दे देने से कोई कोई फायदा नहीं होने वाला है सरकार। अब उनको जो है संसद के बाहर उनको टैकल करना पड़ेगा। जो कुछ भी टूल्स अवेलेबल हैं सरकार के पास, सबका इस्तेमाल करके संसद में उनको शांत करने का ये तरीका है कि उनको बाहर घेरा जाए, और वही ये करते हैं, बाहर लोगों को भड़काने की कोशिश करते हैं। और चूंकि साल में दस महीने जो है वो संसद के बाहर ही रहते हैं, तो उसी स्पिरिट में जो है वो संसद में भी व्यवहार कर रहे हैं। अब आप ये देखिए कि मतलब और कुछ नहीं तो संसद का, पब्लिक का कितना पैसा और समय नष्ट कर रहे हैं। फालतू की बात जिससे कोई मतलब नहीं है। संसद का एक एक मिनट का खर्चा जो है लाखों में है, और एक दिन जो है ये आदमी पूरा खा जा रहा है केवल जातीय जनगणना के ऊपर, जिसका कोई मतलब नहीं। बजट के ऊपर चर्चा हो रही है, ये बात कर रहे हैं जातीय जनगणना ए वन ए टू। तो अब जो है ये खतरे के निशान के ऊपर चल रहे हैं और इनका जो है सरकार को दूसरे लेवल पे इलाज करना चाहिए। वो सब ठीक है, मतलब बचपना है, बालक बुद्धि है, वो सब तो बोल दिया मोदी जी ने, वो सब अपनी जगह है। लेकिन बालक बुद्धि भी जो है जब
और सर आप आपको नहीं लगता कि मोदी जी सिर्फ लिप सर्विस दे रहे हैं? मोदी जी ने सचमुच इन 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 अराजक तत्वों को कंटेन करने के लिए सचमुच कोई ठोस कदम जमीन पे उठाते हुए नहीं दिखे मोदी।
बिल्कुल यही।
मैं अच्छा, इधर लोग मुझे कह रहे हैं कि आप मोदी की बहुत आलोचना कर रहे हैं। मैं उनसे कहता हूं भैया हमने मोदी जी को सिर्फ सड़क बनाने के लिए नहीं चुना था। मोदी जी असल में सिर्फ वो गुजराती जो है बिजनेसमैन की तरह सिर्फ और सिर्फ बिजनेस बुद्धि लगाए देश में। ठीक है, सारा डेवलपमेंट अच्छा है, सब कुछ बहुत बढ़िया है सर, बहुत अच्छा काम किए हैं मोदी जी, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत शानदार खाना बनाए हैं, छप्पन भोग बनाए हैं, पर सर उसमें नमक डालना भूल गए। और मीठा मीठा सा गुजराती खाना है सर, हर चीज में चीनी डाल दिए हैं सर। हम लोग भारत के लोग सर मिर्च पसंद करते हैं सर, मिर्च में भी काली मिर्च वाला जो तीखापन है ना, हम लोग वो पसंद करने वाले लोग हैं सर। भोजन बड़ा मीठा मीठा पका दिए मोदी जी सर। नमक और मिर्च ये चाहिए, मेरे को यही शिकायत है। मैं मैं मोदी का आलोचना नहीं, देखिए मैं आज भी मोदी का बहुत बड़ा फैन हूं, पर मैं मोदी जी को सिर्फ ये याद दिलाना चाहता हूं कि भैया मोदी जी आपको सड़क बनाने के लिए नहीं चुना गया है। हम लोग थोड़ी सी महंगी अरहर की दाल और महंगी प्याज खा लेंगे, पर कुछ ऐसा करिए कि हम लोग दो सौ तीन सौ अगले पांच सौ साल तक इस देश में प्याज और अरहर की दाल का में प्याज का छौंका लगा के खा सके। कल को ऐसा ना हो कि हम लोग शरणार्थी बन के किसी अन्य देश में शरण मांगते फिरे। हमारे बच्चे, हमारी सिर्फ एक गुजारिश है सर, आज आपने समय दिया, आपसे चर्चा तो इस विषय पे होती रहेगी, तो अगर आपको कोई कंक्लूडिंग रिमार्क करना है तो दीजिए सर, नहीं तो आज की इस चर्चा को समाप्त करेंगे। आपका अंतिम रिमार्क।
मैं बाबा जी आपकी अंतिम बातचीत जो आपने अभी की उससे मैं पूरी तरह से सहमत हूँ। संसद में किसी को जवाब दे देना ये लिप सर्विस से ज्यादा और इसको क्या कहा जाए।
हाँ बिल्कुल, वो हमको गाली दिया, हम उसको आगे बढ़ के चार गाली दिए, इससे कुछ नहीं
बस बात खत्म, इससे कुछ नहीं होने वाला है। और अ, चलिए ठीक है, समय आपका <laughs> पूरा।
सर। प्लास से सर, प्लास से उसकी जबान ऐसे प्लास से पकड़ के और हाथ पैर लगा के और ऐसे खींच लेना चाहिए कि जिंदगी में तुतला के भी ना बोल पाए। हम ये मानते हैं सर। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद सर। अगले टॉपिक पे फिर से मिलते हैं। Thank you very much sir.
जय सिया राम।